Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपको Rainy Season के लिए कुछ केयर टिप्स देंगे जो अगर आपको अच्छी लगे तो आप अपने प्लांट्स के साथ फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किन पौधों को बारिश से बचाएं। फर्स्ट प्लांट है अडेनियम। इसको पानी ज़्यादा बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि इसकी ब्रांचेज में और स्टेम में ऑलरेडी वाटर स्टोर होता है और ये डेजर्ट में ग्रो किया जाने वाला प्लांट है। इसको रेगिस्तान का गुलाब भी कहा जाता है क्योंकि इसमें सिंगल पेटल और डबल पेटल में बहुत ही सुंदर फ्लावर्स खिलते हैं। तो इसको आप बारिश के पानी से बचाइए और ऐसी जगह रखिए जहाँ पे बारिश का पानी ना आता हो और समय-समय पे इसको सनलाइट दिखाते रहिए। सेकंड है हमारे सेकुलेंट्स। इनको पानी से बचाना बहुत ज़रूरी होता है। बारिश के पानी में आप इनको ना रखें। ये क्रेजुला ओवाटा है और ये सेकुलेंट है हमारा एचवेरिया जो कि ग्रीन कलर का है। तो सेकुलेंट्स कोई भी हो आप उनको बारिश के पानी से बचाइए क्योंकि इनमें लीव्स में और इनकी स्टेम में ऑलरेडी वाटर स्टोर होता है, तो इनको भी बारिश का पानी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता क्योंकि ये ऐसी जगह पे ग्रो होते हैं जहाँ पे चट्टानें होती हैं, तो वहाँ पे इनको बिल्कुल भी पानी नहीं मिलता, तो उसकी वजह से ये बहुत अच्छी ग्रोथ कर पाते हैं। तो इनको बारिश के पानी से बचाइए। ये बेबी प्लांट है जो कि हमने एचेवेरिया ग्रीन कलर के प्लांट से बनाया है, प्रोपेगेट किया है। तो इसकी प्रोपेगेशन भी ईजी है और आप इसकी अच्छे से केयर करें। इसमें वाटरिंग बिल्कुल भी ना होने दें क्योंकि इसमें बहुत हल्का मॉइस्चर दिया जाता है। तो बारिश के पानी को इस, इस प्लांट को बारिश के पानी से बचाइए। ये है जेड प्लांट जो कि एक तरह से सकुलेंट ही होता है क्योंकि इसकी लीव्स में भी वाटर स्टोर होता है। तो इस प्लांट को वैसे बारिश का ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब ज़्यादा बारिश होती है, लगातार बारिश होती रहती है और सूरज नहीं निकलता है, तो इसमें जो मॉइस्चर होता है वो लॉक हो जाता है और ओवर मॉइस्चर से ये प्लांट गलना शुरू हो जाता है ओवर वाटरिंग से। तो इसीलिए आप जहाँ पे हल्की बारिश आती हो तो फिर तो ठीक है, लेकिन जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती हो तो लगातार इसमें बारिश नहीं पड़नी चाहिए, इसलिए आप इसको बारिश से बचाएं। ये हमारा जरबेरा है। जरबेरा को भी वाटरिंग कम पसंद है, हल्का मॉइस्चर पसंद है क्योंकि इसमें फंगस अटैक बहुत जल्दी होता है। लास्ट ईयर हमारा एक प्लांट इसी वजह से ख़त्म हो गया था क्योंकि उसमें लगातार पानी भरने के कारण उसमें फंगस अटैक हो गई थी, जिससे वो धीरे-धीरे प्लांट ख़त्म हो गया। इसीलिए आप जरबेरा को बारिश के पानी से बचाएं, इसमें पानी ना भरने पाए ऐसी जगह पे इसको रखें। तो ये जो कटिंग्स होती हैं और छोटी पॉलीथीन में जो हमने प्लांट ग्रो किए हुए होते हैं, कटिंग्स होती हैं, उनका आप पानी से बचाएं। ये जेड प्लांट की कटिंग है और इसको भी हमने बचाया हुआ है। ये साइकस का बेबी प्लांट है जो कि हमने खुद से बनाया है, छोटे से इसके बेबी प्लांट से हमने इसको ग्रो किया है। और ये कटिंग है एक हिबिस्कस की और इसके बराबर में एक ब्लैक पेपर का प्लांट है। तो जितने भी प्लांट छोटी पॉलीथिन में हैं या जो कटिंग्स आपने ग्रो की हैं उनको भी आप बारिश से बचाएं क्योंकि वो गल सकते हैं, बेकार हो सकते हैं। तो ये कुछ ही प्लांट हम आपको दिखा रहे हैं एग्जाम्पल के लिए। तो जितने भी आपके प्लांट हैं छोटे-छोटे या कटिंग्स हैं उनको आप बारिश से बचाएं और ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे बारिश का पानी ना आता हो।
ये कैक्टस है। कैक्टस आप कोई भी कैक्टस हो, आप उसको बारिश के पानी से ज़रूर बचाइए क्योंकि ये बहुत जल्दी गलना शुरू होता है और चाहे वो कोई सा भी कैक्टस हो, क्योंकि ये एक तरह से सकुलेंट ही होते हैं और इनमें वाटर स्टोर होता है। तो जिनमें वाटर स्टोर होता है प्लांट्स में, उनको आप ज़रूर बारिश से बचाइए क्योंकि वो गलना शुरू हो जाते हैं अगर उन पर ओवर वाटरिंग हो जाती है। तो देखिए अभी एक दो बारिश ही पड़ी हैं और इसमें गलना शुरू हो गया है, तो इस प्लांट पे हम ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए थे, इसीलिए ये अभी गलना शुरू हुआ ही था। तो हमने सही समय पे इसको देख लिया। अब हम इसको कवर कर लेंगे, इसका जो ये गला हुआ पोर्शन है इसको हटा देंगे और अपने कैक्टस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से आप अपने कैक्टस का ध्यान रखिए, सकुलेंट्स का ध्यान रखिए, अडेनियम का ध्यान रखिए और जो कटिंग्स हैं या छोटे पॉलीथिन में ग्रो किए हुए प्लांट हैं उनको आप बारिश के पानी से बचाइए। वैसे तो बारिश के पानी में बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र होता है, लेकिन ओवर वाटरिंग तो बिल्कुल भी किसी को नहीं पसंद होती है। और आप अपने पौधों में पुरानी पत्तियों का बहुत ध्यान रखिए, जितनी भी ये लीव्स पुरानी सूख जाती हैं उनको आप समय समय पे हटाते रहिए क्योंकि ये फंगस पैदा कर सकती हैं। और जितनी भी आपने मल्चिंग की हुई है अपने पॉट में या सूखे हुए फूल जो हो चुके हैं उनको भी आप हटाते रहिए क्योंकि ये फंगस का टाइम होता है, Rainy Season में फंगस सबसे ज़्यादा अटैक करती है। तो इस तरह से हमने इनको हटा लिया है। और जो हमने गर्मियों में मल्चिंग की हुई थी, क्योंकि गर्मियों में मल्चिंग की जाती है जिससे रूट्स जल्दी गर्म ना हो और पौधा गर्मी में अच्छे से रह सके, तो हम उसके पॉट में मल्चिंग कर देते हैं। तो जो पॉट में जितनी भी सूखी पत्तियाँ, सूखे फूल या जो भी आपने जिनसे मल्चिंग की हुई है तो उसको हटा दें, क्योंकि फंगस पैदा होती है और इसके नीचे जो छोटे-छोटे नमी के कीड़े होते हैं वो घर बना लेते हैं। तो इस तरह से आप सबको हटा दीजिए। और फंगस और छोटे नमी के कीड़े सीधे डायरेक्ट रूट पे अटैक करते हैं, तो इसीलिए प्लांट धीरे-धीरे मरने लगता है और हमें पता भी नहीं चलता, लगातार उसमें फंगस लगती जाती है। तो इस तरह से जितनी भी सूखी पत्तियां हैं हम सबको हटा देंगे और इसको कंपोस्ट बिन में डाल देंगे। इनको फेंक फेंके ना आप बिल्कुल भी, क्योंकि ये बहुत अच्छा कंपोस्ट बनाती हैं। तो इस तरह से जो हमने इसमें डाली हुई थी वो सब हम अब हटा लेते हैं। और देखिए इसमें नमी के कीड़े पैदा हो जाते हैं, इसके नीचे अपना घर बना लेते हैं। और ये छोटा सा कीड़ा आप देख रहे होंगे, ये नमी के कीड़े होते हैं। ये हमें तो कुछ नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन हमारे प्लांट में ये फंगस पैदा कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने जितना भी हमारा मल्चिंग वाला सब सामान था वो हम अपने कंपोस्ट बिन में डाल देंगे और जल्दी ही इसमें से कंपोस्ट बनके तैयार हो जाएगा, क्योंकि बरसात में कंपोस्ट बहुत जल्दी बनता है। तो ये क्रिसेंथेमम के प्लांट्स हैं, इनको भी आपको बारिश से बचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने नेक्स्ट विंटर के लिए अपने प्लांट्स रेडी किए हुए होंगे, तो उनको आप ज़रूर बचाइए।
तो क्रिसेंथेमम में जब पानी भर जाता है तो ये प्लांट धीरे धीरे गलना शुरू हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता। तो इसको बारिश के पानी से बचाना बहुत ज़रूरी है और ऐसे एरिया में रखें जहाँ पे बारिश ना पड़ती हो या सेमी शेड में रखें। तो इस तरह से आप इसकी केयर कर सकते हैं। क्रिसेंथेमम को बारिश के मौसम में ज़रूर ध्यान रखिए। तो जो हमारे और प्लांट्स हैं, डेलिली है, नरगिस है, रजनीगंधा है, रोज़ है, इन पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है बारिश का, क्योंकि अगर ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होगा, बस आपका ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होना चाहिए पॉट का, तो पानी रुकना नहीं चाहिए, वाटर लॉकिंग नहीं होनी चाहिए। उसके लिए आप ऊपर तक गमले में मिट्टी भर सकते हैं जिससे आपके पॉट में पानी ना भरने पाए बारिश का। और जब बारिश रुक जाए और आपके पॉट में पानी भरा हुआ हो तो आप उसको बाहर निकाल दें। जो आप गमले को थोड़ा टेढ़ा कीजिए, उससे पानी को बाहर निकाल दीजिए। तो उससे क्या होगा, मिट्टी नहीं बहेगी और केवल पानी ही आपका जो पॉट में पानी भर गया है वो ही बाहर निकल पाएगा। तो इस तरह से आप अपने पॉट्स का और प्लांट्स का ध्यान रखिए। बारिश का सीज़न चल रहा है और इन दिनों वाटर लॉकिंग नहीं होनी चाहिए, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होना चाहिए। और बारिश के आने के बाद जब तेज़ धूप निकलती है तो उसके बाद आप पौधों को उससे बचाएँ, हल्की छाया में रख सकते हैं या उसके ऊपर ग्रीन नेट का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बारिश के ख़त्म होने के बाद जो एकदम से तेज़ धूप निकलती है वो पौधों के लिए बहुत हानिकारक होती है। तो उससे आप अपने पौधों को बचाइए। बरसात में प्लांट्स की शेपिंग करें केवल, जैसे हम कटिंग करते हैं, प्रूनिंग करते हैं तो हल्की प्रूनिंग करें जिससे आपके प्लांट्स की शेप बन सके। हार्ड प्रूनिंग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इस टाइम प्लांट्स की बढ़वार का टाइम होता है, ग्रोथ का टाइम होता है। और अगर आप हार्ड प्रूनिंग कर देते हैं तो वो सही नहीं रहता, क्योंकि किसी प्लांट में हैं, किसी प्लांट में फ्लावरिंग होती है, तो अगर आप उसकी प्रूनिंग कर देंगे हार्ड प्रूनिंग, तो जो उसकी फ्लावरिंग का टाइम है वो उस टाइम फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा। तो इसलिए आप केवल पौधों की हल्की शेपिंग ही करें। गमलों को समय समय पे घुमाते रहें, हर चारों तरफ से उसको धूप दिखाएं, समय समय पे थोड़ा हिलाते रहें, उसमें हवा लगाते रहें, क्योंकि फंगस अटैक होता है। तो अगर आप एक ही साइड पौधे को रखे रहेंगे तो उसकी जो ग्रोथ है वो एक ही तरफ होगी। तो आप समय समय पे पौधों को चारों तरफ से धूप दिखाते रहें और हवा दिखाते रहें। जिस दिन मौसम साफ़ हो उस दिन आप फर्टिलाइज़र का यूज़ करें, जैसे कि मतलब बारिश ना पड़ रही हो, जैसे आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है तो आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं किस दिन आपके यहाँ पे बारिश पड़ेगी और किस दिन नहीं पड़ेगी। तो जिस दिन बारिश ना दिखा रहा हो नेट, उस दिन आप फर्टिलाइज़र का यूज़ करें अपने प्लांट्स में, जैसे कि लिक्विड फर्टिलाइज़र बेस्ट होता है Rainy Season के लिए, क्योंकि अगर लिक्विड फर्टिलाइज़र को डालने के बाद आठ घंटे तक बारिश नहीं पड़ती है तो जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है वो अपना काम केवल आठ घंटे में ही करना, करने लग जाता है। इसीलिए उसे कम से कम आठ घंटे का टाइम मिलना चाहिए, आठ घंटे तक बारिश नहीं पड़नी चाहिए। इसलिए आप साफ़ मौसम में फर्टिलाइज़र को डालें।
और इन दिनों इंसेक्ट्स और लार्वा बहुत अटैक करते हैं आपके प्लांट्स पे, तो उनको आप बचाइए आप अपने प्लांट्स को उनसे, और ध्यान रखिए समय समय पे चेक करते ले रहिए। लीफ के पीछे भी आप चेक कीजिए, क्योंकि जो इंसेक्ट्स होते हैं वो लीफ के पीछे से अपना घर बना लेते हैं, उसके नीचे छुपकर बैठ जाते हैं। तो आप अगर कोई दवाई का स्प्रे भी कर रहे हैं तो भी आप लीव्स के नीचे भी ध्यान दीजिए। और जो तितलियाँ होती हैं वो लेमन के प्लांट पे अपने लार्वा देती हैं, अंडे देती हैं, जिनसे लार्वा निकलते हैं और वो आपके प्लांट्स की पत्तियों को खाना शुरू कर देते हैं। तो लार्वा से तितली बनती है, इसलिए आप लार्वा को मारें नहीं, उसे कहीं अपने घर के बाहर जहाँ एक्स्ट्रा प्लांट्स होते हैं जो आपके यूज़ के नहीं होते हैं उसके ऊपर आप उन लार्वा को छोड़ आइए, वो उसकी पत्तियाँ खाते रहेंगे और उससे जल्दी ही एक सुंदर सी बटरफ्लाई बनके तैयार हो जाएगी। क्योंकि ये जीव जंतु होते हैं, इन्हें मारना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो ये हमारी फुटबॉल लिली है, इसमें भी एक छोटी सी फ्लावर बर्ड आई हुई है और इसने बहुत अच्छी फ्लावरिंग की जो हमने अपने आपको लास्ट वीडियोस में दिखाई थी। तो बाकी हमारे सभी प्लांट में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हुई। ये जीनिया का फिफ्थ कलर है जो कि हमने इसके चार कलर आपको दिखाए थे अपनी वीडियोस में। तो हमने कहा था अगर इसमें कोई नया कलर खिलता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो इसमें ये मेजेंटा रानी कलर का फ्लावर खिला है फर्स्ट टाइम, तो बहुत ही अच्छा लगा इसको देख के। तो जितनी भी मल्चिंग है आप उसको हटा दीजिए, इंसेक्ट्स लार्वा का ध्यान रखिए, प्लांट्स में पानी ना भरने पाए और फंगस अटैक ना हो पाए, हार्ड प्रूनिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, तेज़ धूप निकले उसको अपने प्लांट्स को बचाना है उससे। और ये मिंट है जो हमने आपको कटिंग से ग्रो करना बताया था, जो कि हमने अपने गार्डन में ग्रो किया था, आपने वीडियो में देखा होगा। तो गार्डन में पानी भरने लगा है, हमारे गार्डन में काफ़ी पानी भर जाता है बारिश के दिनों में, तो हम वहाँ से इसको उखाड़ के ले आए हैं और हमने इसको अपने एक मिट्टी के बर्तन में ग्रो कर लिया है। तो इसकी बहुत कम ग्रोथ है, लेकिन जल्दी ही इसमें बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। तो जो इंडोर प्लांट्स होते हैं और शेडी प्लांट्स होते हैं जो आपने शेडी एरिया में रखे होते हैं, तो जैसे ये पेड़ के नीचे रखा हुआ है तो इसमें बारिश तो पड़ेगी ही, तो इसमें नमी ज़्यादा भर जाएगी और शेडी एरिया में तो धूप भी नहीं आती है, तो इसकी नमी ख़त्म नहीं हो पाएगी पूरी बरसात। तो इसीलिए इसको जो ऐसे एरिया में आपके रखे हैं जहाँ पे बारिश पड़ रही है और सनलाइट ना आती हो, जैसे ये पेड़ के नीचे रखे हुए हैं, तो इसको हल्की धूप आप ज़रूर दिखाएं, ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं, उससे इसका जो ओवर मॉइस्चर है वो ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसकी रूट्स में फंगस लग सकती है। तो वैसे तो ये एक वाटर लविंग प्लांट है, लेकिन इनकी धूप, इनमें जो एक्स्ट्रा वाटर है उसको सुखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिए बरसात में कितनी अच्छी ग्रीनरी बनी हुई है, आप चारों तरफ पेड़ लगाएं। इस टाइम कोई भी कटिंग बहुत अच्छी ग्रोथ कर सकती है। कटिंग की वीडियो भी हमारे चैनल पे है, उसको आप देख सक-, देख सकते हैं। तो जैसे ये टिड्डी है ये अटैक कर सकती है आपके गार्डन में, तो इसका आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन बिल्कुल भी प्रेस करना ना भूलिए, क्योंकि उसी से आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। Thank you.